नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं आपका दोस्त दिनेश निम्बावत। बात करेंगे आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक, चाहे आप किसी की भी तैयारी कर रहे हैं, बेरोजगारी का टॉपिक देखते हैं। इकोनॉमिक्स से संबंधित ये टॉपिक बेरोजगारी का, जिसको लेकर हालाँकि समाजशास्त्र का टॉपिक भी है बेरोजगारी का, लेकिन इसे इकोनॉमिक्स की दृष्टि से देखते हैं और समझते हैं इसके बारे में। ये स्पेशली rajasthan को लेकर बात करें तो 2ndgrade एग्ज़ाम को लेकर महत्वपूर्ण है ही है। साथ में बेरोजगारी टॉपिक चाहे आपके upsc में भी है, उसमें भी ये जो है आपके लिए बड़ा महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो बात करते हैं बेरोजगारी को लेकर। आपसे निवेदन रहेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। बेरोजगारी की बात करते हैं। बेरोजगारी, Unemployment क्या है? बेरोजगारी सबसे पहली चीज़ है कि बेरोजगारी है क्या। बेरोजगारी आर्थिक एवं सामाजिक समस्या दोनों, आर्थिक भी है और सामाजिक भी है। याद रखिएगा, आर्थिक एवं सामाजिक समस्या। इस बार कई बार पूछ लिया जाता है कि बेरोजगारी है आर्थिक समस्या, सामाजिक समस्या या दोनों, उपयुक्त दोनों। तो याद रखिएगा आर्थिक एवं सामाजिक समस्या दोनों हैं बेरोजगारी। ठीक है, आगे बात करते हैं जिसके अंतर्गत कार्यशील जनसंख्या का है क्या, एक आर्थिक एवं सामाजिक समस्या है यह, जिसके अंतर्गत कार्यशील जनसंख्या का कोई भी समूह जिसे उसकी योग्यता एवं क्षमता के अनुसार कार्य नहीं मिल पाता, ऐसी स्थिति को क्या कहते हैं? बेरोजगारी कहते हैं। ऐसी स्थिति को क्या कहेंगे? बेरोजगारी कहेंगे। ठीक है, बेरोजगारी का संबंध किससे है? कार्यशील जनसंख्या से। कार्यशील जनसंख्या कहाँ से कहाँ तक काउंट होगी? 15 से 64 तक जो है कार्यशील जनसंख्या काउंट होती है। ठीक है ना। बात करें बेरोजगारी के कारण क्या क्या हो सकते हैं। जनसंख्या में वृद्धि होना सबसे पहला कारण, पूंजी की कमी होना, ठीक है, उपलब्ध संसाधनों का सदुपयोग ना होना, रोजगार कार्यक्रमों का सही क्रियान्वयन न होना, दोषपूर्ण शिक्षा प्रणाली, ये सभी कारणों में आती है। ठीक है ना। अब बात करते हैं बेरोजगारी के प्रकारों की। बेरोजगारी के प्रकार कैसे हैं और कितने टाइप से हैं बेरोजगारी के प्रकार। सबसे पहले देखते हैं संरचनात्मक बेरोजगारी। संरचनात्मक बेरोजगारी विकासशील देशों में मिलती है संरचनात्मक बेरोजगारी, इसके बारे में पढ़ेंगे डिटेल में। फिर दूसरा है अल्प बेरोजगारी जो मिलती है अविकसित देशों में। ठीक है, फिर आती है चक्रीय बेरोजगारी। चक्रीय बेरोजगारी आपके मिलती है विकसित देशों में। फिर आती है घर्षणात्मक बेरोजगारी जो भी मिलती है विकसित देशों में। फिर आती है आपके पांचवी जो है छिपी हुई बेरोजगारी, जिसे आदर्श भी कहा जाता है और प्रच्छन्न बेरोजगारी भी कहा जाता है। ये कृषि क्षेत्र भारत के संदर्भ में जो कृषि क्षेत्र में मिलती है। तो टाइप्स कितने हो गए? 5 हो गए। ठीक है, अब आगे बात करते हैं संरचनात्मक बेरोजगारी के बारे में पढ़ते हैं। कौन सी बेरोजगारी? संरचनात्मक बेरोजगारी। तो देखते हैं इसे। ऐसी बेरोजगारी, कैसी बेरोजगारी? ऐसी बेरोजगारी जो औद्योगिक क्षेत्रों में, औद्योगिक क्षेत्रों में होने वाले किसी भी प्रकार के परिवर्तन से उत्पन्न होती है, किसी भी प्रकार के परिवर्तन से उत्पन्न होती हैं, उसे संरचनात्मक बेरोजगारी कहा जाता है। क्या कहा जाता है उसे? संरचनात्मक बेरोजगारी। यानी औद्योगिक क्षेत्रों में होने वाले, आगे औद्योगिक क्षेत्र में किसी भी प्रकार का कोई परिवर्तन हो गया तो आपके वो बेरोजगारी उत्पन्न हो जाएगी, उसे संरचनात्मक बेरोजगारी कहते हैं। यानी कि स्ट्रक्चर में परिवर्तन हो जाए, किसी औद्योगिक क्षेत्र के स्ट्रक्चर में परिवर्तन हो जाए तो वो क्या हो जाएगी? संरचनात्मक बेरोजगारी हो जाएगी। बात करते हैं कैसे। मान लीजिए किसी कारखाने में कोई कार्य पहले हाथों से किया जा रहा था और कंप्यूटर आ गया तो बाद में व्यक्तियों को उस कार्य से हटा दिया गया। कंप्यूटर काम करने लग गया, जैसे कोई लिखा पढ़ी का काम करना था, लेखांकन का काम पहले हाथों से किया जाता था, कंप्यूटर आ गया तो दस लोगों का काम एक एक अकेला कंप्यूटर ऑपरेटर कर सकता है, तो बा, बाकियों को हटा दिया गया। तो ये इस प्रकार की जो आएगी बेरोजगारी वो उससे क्या कहेंगे? संरचनात्मक बेरोजगारी कहेंगे। अर्थव्यवस्था में अगला एग्जाम्पल, अर्थव्यवस्था में दो या दो से अधिक कंपनियों को आपस में मिला दिया गया पर कुछ व्यक्तियों को रोजगार से हटा दिया गया, दो कंपनियों को एक कर दिया गया तो रोजगार से हटा दिया गया। मर्ज होते हैं ना कहीं सारी कंपनियाँ, तो ऐसी बेरोजगारी कौन सी होगी? आपके संरचनात्मक बेरोजगारी में आएगी। बात करते हैं संरचनात्मक बेरोजगारी एक दीर्घकालीन प्रवृत्ति यानी लॉन्ग टर्म नेचर है जो सामान्यतः विकासशील देशों में देखने को मिलती है। अल्प बेरोजगारी कौन सी बेरोजगारी है? अल्प बेरोजगारी देखते हैं अगली। ऐसी बेरोजगारी जो सरकारी मापदंडों के आधार पर नहीं मिल पाती या उनसे कम समय के लिए मिलती है, सरकारी मापदंडों के अनुसार नहीं मिलती, कम समय के लिए मिलती है, उसे अल्प बेरोजगारी कहा जाता है। बात कर रहे हैं अगली, अल्प बेरोजगारी सामान्यतः अविकसित देशों में देखने को मिलती है। कौन से देशों में? अविकसित देशों में मिलेगी अल्प बेरोजगारी। भारत में अल्प बेरोजगारी के मापन हेतु छठवीं पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत एक प्रमाप वर्ष यानी मानक स्टैंडर्ड ईयर का जो है निर्धारण किया गया था। बताया कि यदि यदि किसी व्यक्ति को प्रतिदिन आठ घंटे, प्रतिदिन कितने? आठ घंटे या प्रति वर्ष दो तो दो सौ तिहत्तर दिन काम मिल जाता है तो उस व्यक्ति को पूर्ण रोजगार में माना जाएगा। कितने? प्रतिदिन तो आठ घंटे और <clears throat> ईयरली बात करें तो दो सौ तिहत्तर दिन अगर उसे काम मिल जाता है तो उसे पूर्ण रोजगार में माना जाएगा। यदि इससे कम मिलता है, कम समय के लिए कार्य मिलता है तो उसे अल्प रोजगार में माना जाएगा, अल्प रोजगार में। <clears throat> अगली है चक्रीय बेरोजगारी। चक्रीय बेरोजगारी को जानते हैं क्या है? ऐसी बेरोजगारी जो किसी अर्थव्यवस्था में बाजार दशाओं में होने वाले परिवर्तनों के परिणाम स्वरूप उत्पन्न होती है। बाजार की दशाओं में परिवर्तन हुआ तो वो उत्पन्न हो जाएगी। जैसे बात करें आ, समग्र मांग में कमी होने पर, यानी मांग ज़्यादा है, हम्म, मांग में कमी होने पर जो बेरोजगारी उत्पन्न होती है उसे चक्रीय बेरोजगारी कहा जाता है। एक बात जैसे कि अब बात करें चक्रीय बेरोजगारी एक अस्थायी स्वभाव की बेरोजगारी होती है, एक अस्थायी स्वभाव की होती है जो सामान्यतः विकसित देशों में देखने को मिलती है, विकसित देशों में होती है। 1936 में जो है J M Keynes, J M Keynes यानी जॉन मेनार्ड कीन्स ने अपनी पुस्तक the general theory of unemployment, the general theory of unemployment book है आपके किंग्स की। किंग्स ने क्या लिखा कि विकसित में रोजगार सिद्धांत में इन्होंने बताया कि विकसित देशों में बेरोजगारी का मुख्य कारण समग्र मांग में कमी होना, समग्र मांग में क्या होना, कमी होना।
घर्षणात्मक बेरोजगारी को देखें। घर्षणात्मक बेरोजगारी ऐसी बेरोजगारी जो किसी व्यक्ति के कार्य को छोड़कर, एक कार्य को छोड़कर दूसरे कार्य में जाने तक उत्पन्न होती है, उसे घर्षणात्मक बेरोजगारी कहा जाता है। कोई एक काम छोड़ के दूसरे काम में जाएँगे तो इस दौरान जो ये जो बेरोजगारी होगी वो क्या कहलाएगी? घर्षणात्मक कहलाएगी। जो संक्रमण का दौर होता है वो। घर्षणात्मक बेरोजगारी सामान्यतः स्थायी स्वभाव की होती है, जो विकसित देशों में देखने को मिलती है। अब देखें छिपी हुई बेरोजगारी जो होती है पर दिखाई नहीं देती। ऐसी बेरोजगारी जिसमें किसी व्यक्ति के कार्य पर होने ना होने पर उत्पादन में कोई प्रभाव नहीं पड़ता, तो क्या होगा, क्या हो जाएगा? ऐसे ऐसी बेरोजगारी जिसे किसी व्यक्ति में होने और ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ता, तो क्या कहलाएगी वो? कौन सी बेरोजगारी कहलाएगी? वो कौन सी बेरोजगारी कहलाएगी? वो आपके कहलाएगी छिपी हुई बेरोजगारी। क्या कहलाएगी? छिपी हुई बेरोजगारी कहलाएगी। ठीक है, अब आगे बात करते हैं। जैसे छिपी हुई बेरोजगारी के संदर्भ में बात करें कृषि क्षेत्रों में, कृषि क्षेत्रों में बात करें, एक भारत एक कृषि प्रधान देश है, आपको पता है। भारत में छिपी हुई बेरोजगारी मिलती है, मतलब कैसे देखिएगा। छिपी हुई बेरोजगारी में सीमांत उत्पादकता हमेशा शून्य होती है, क्योंकि इसमें किसी व्यक्ति को कार्य से हटा देने पर भी उत्पादन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। मान लीजिए आपके पास दस बीघा खेत हैं, दस बीघा खेत हैं और उत्पादन आपका आज आप फैमिली मेम्बर पाँच जने हैं, पाँच सदस्य हैं, ठीक है, आप पाँच सदस्य हैं, उस दस बीघा पर काम करते हैं, खेती करते हैं, आपकी फसल हुई सौ क्विंटल, कितनी हो गई? सौ क्विंटल हो गई, सौ क्विंटल हो गई। अब आपके सदस्य जो हैं इसमें और भी आए, और आपके सदस्य जो है यहाँ पे आठ हो गए, आठ सदस्य जो है इस खेत पर लगे हुए हैं, ठीक है। तो और ज़मीन कितनी है? दस बीघा, ज़मीन वही है बट सदस्य बढ़ गए हैं, लेकिन उत्पादकता वही सौ क्विंटल है, ठीक है। तो आपके मतलब सीमांत उत्पादकता नहीं बढ़ेगी, यानी कि सीमांत उत्पादकता उत्पादकता वहीं रहेगी, केवल सदस्य बढ़ जाएँगे। तो ये बाकी ये एक परसेंट बेरोजगारी होती है, यानी आप लगे हुए तो काम में हैं लेकिन उत्पादन आपका नहीं हो रहा, तो ये बाकी के तीन जो है इसमें ये बेरोजगारी के आंकड़े में आ जाते हैं। इसका मतलब ये कहना है, ठीक है। बात करते हैं अब एन एस एस ओ द्वारा बात करते हैं। एन एस एस ओ द्वारा बेरोजगारी का मापन करने, मापन जो है अपने सिक्सटी नाइनवें चक्र दो हज़ार ग्यारह बारह में किया गया। गुणसूत्रवा चक्र था ये दो हज़ार बारह ग्यारह बारह जो है बारह में किया गया एन एस एस ओ द्वारा। अब एन एस एस ओ की फुल फॉर्म देखें, national sample survey office, ministry of statistics and programme implementation, ये आपका इसके अंतर्गत आता है। तेईस मई दो हज़ार उन्नीस के आदेश अनुसार एन एस एस ओ और सी एस ओ के विलय के माध्यम से राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय एन एस ओ का गठन कर दिया। देखो पहले एन एस एस ओ और सी एस ओ क्या था, अलग था। एन एस एस ओ और सी एस ओ क्या था, अलग था। अब इन दोनों को मर्ज कर एक कर दिया गया, एन एस ओ कर दिया गया, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस कर दिया गया। कब किया गया? तेईस मई दो हज़ार उन्नीस से किया गया, आदेश आया तेईस मई दो हज़ार उन्नीस को। अब देखें इसमें क्या हुआ, अब N S S O plus C S O उन्नीस सौ पचास। एन एस एस ओ की स्थापना 1950 में होती है और सी एस ओ जो है सेंट्रल स्टैटिक्स ऑफिस हो गया, दोनों को मिलाया नेशनल स्टैटिक स्टैटिकल ऑफिस हो गया, ठीक है ना। बात करते हैं वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में भारत में बेरोजगारी का आकलन करने हेतु तो भगवती समिति का गठन किया गया। पूछा जा सकता है भगवती समिति का संबंध है, भगवती सम, जो समिति है उसका संबंध किससे है? बेरोजगारी से, याद रखिएगा। ब ब भ होता है ना, आप ऐसे ही तो पढ़ते हैं, ब ब के बाद भ ऐसे ऐसे ले ले भगवती, तो ना भगवती भगवती समिति का संबंध किससे हो गया? बेरोजगारी से, तो बेरोजगारी से भगवती। जिसने बेरोजगारी के मापन है तो तीन स्थितियां बताई भगवती समिति ने। बेरोजगारी के मापन है तो कितनी स्थितियां बताई, उन स्थितियों की बात करते हैं। स्थितियां बताई तीन भगवती समिति ने। पहली सामान्य स्थिति, दूसरी चालू साप्ताहिक स्थिति, तीसरी चालू दैनिक। पहले सामान्य, फिर साप्ताहिक, फिर दैनिक स्थिति, याद रखिएगा। आगे बात करते हैं, सामान्य स्थिति को देखते हैं। सामान्य स्थिति, इस स्थिति में उन सभी लोगों को बेरोजगार माना जाएगा। किस लोगों को? उन सभी लोगों को बेरोजगार माना जाएगा जिन्हें संपूर्ण वर्ष के दौरान एक भी दिन का कार्य नहीं मिलता। पूरे वर्ष के दौरान एक दिन भी काम नहीं मिलता तथा वे किसी लंबे कार्य के तलाश में रहते हैं। लंबा काम चाहते हैं, इस कारण छोटा काम भी नहीं मिलता, एक दिन का काम भी नहीं मिलता, तो सामान्य स्थिति में आएगा। वर्ष 2011-12 की बेरोजगारी रिपोर्ट के अनुसार सामान्य स्थिति में बेरोजगार चालू दैनिक स्थिति की तुलना में कम रहे, दैनिक स्थिति की तुलना में जो है ये कम रहे चालू। वर्ष 2011-12 की बेरोजगारी रिपोर्ट के आधार पर सामान्य स्थिति बेरोजगारों की संख्या ग्रामीण क्षेत्रों की अपेक्षा शहरों में अधिक रही। 2011-12 में शहरों में ज़्यादा रही इसकी चालू की बात करें तो। वर्ष 2011-12 की बेरोजगारी रिपोर्ट के आधार पर शिक्षित प्रशिक्षित लोगों में बेरोजगारों की संख्या देखने को मिली है। अगली है चालू साप्ताहिक स्थिति। चालू साप्ताहिक स्थिति की बात करें, इस स्थिति में उन सभी लोगों को बेरो-, बेरोजगारों की गिनती में शामिल किया जाएगा जिन्हें सर्वेक्षण सप्ताह के दौरान, सर्वेक्षण सप्ताह के दौरान एक भी दिन का काम नहीं मिलता। सप्ताह के दौरान एक एक भी दिन का काम नहीं मिलता। वर्तमान भारत में चालू साप्ताहिक स्थिति के आधार पर आप बेरोजगारी का मापन नहीं किया जाता। तो पूछा जा सकता है कौन सी स्थिति का किया जाता है, कौन सी का नहीं। तो साप्ताहिक स्थिति जो है, चालू साप्ताहिक स्थिति आपको कथन कारण में दिया जा सकता है, ऑप्शन में दिया जा सकता है। चालू साप्ताहिक स्थिति की जो है बेरोजगारी आकलन इसके आधार पर नहीं किया जाता, याद रखिएगा। अब आता चालू दैनिक, चालू दैनिक स्थिति की बात करें, इस स्थिति में उन सभी लोगों को बेरोजगारों की गिनती में शामिल किया जाएगा जिन्हें दिन के चार घंटों से भी कम समय के लिए कार्य मिलता है। चार घंटे से कम कार्य मिलेगा दिन में, उन्हें चालू दैनिक स्थिति में शामिल किया जाएगा। चालू दैनिक स्थिति में वर्ष 2011-12 की बेरोजगारी रिपोर्ट के आधार पर बात करें तो दैनिक स्थिति में बेरोजगारों की संख्या सामान्य स्थिति की तुलना में अधिक रही।
जो है दैनिक स्थिति में बेरोजगारों की संख्या सामान्य से अधिक रही, ठीक है ना। भारत में बेरोजगारी दर का निर्धारण प्रति एक हज़ार व्यक्तियों के आधार पर किया जाता है, प्रति एक हज़ार पर। कैसे? बेरोजगारी दर बराबर कुल बेरोजगारों की संख्या अपॉन में कुल कार्यशील जनसंख्या इंटू में सौ हो जाएगा, ये फॉर्मूला बेरोजगारी दर का। आगे बात करें, एक क्वेश्चन की तरह देखते हैं। भारत में बेरोजगारी मापन के निम्न में से कौन सी विधि एन एस एस ओ द्वारा प्रयोग में नहीं ली जाती? तो वही आ गया चालू साप्ताहिक स्तर की सामान्य ली जाती है, चालू मासिक, चालू दैनिक नहीं ली जाती, चालू साप्ताहिक स्तर। न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम की संकल्पना है क्या है? भूख से मुक्ति दृष्टिकोण की पर्यायवाची है ये। कापार्ड का संबंध है ग्रामीण कल्याण कार्यक्रमों की सहायता वो मूल्यांकन से, याद रखिएगा। अब आगे देखते हैं फिलिप वक्स के वक्र की बात करें। फिलिप वक्र पूछा जा सकता है क्योंकि निर्धनता टॉपिक जो सेकंड ग्रेड में है नहीं, हटा दिया गया है। तो फिलिप वक्र को देखें, ये वक्र अल्पकाल में बेरोजगारी की दर, अल्पकाल में बेरोजगारी की दर तथा मुद्रा स्फीति की दर के मध्य विपरीत संबंध को दर्शाता है। तो याद रखना, सबसे पहला क्वेश्चन तो ये बनेगा कि फिलिप वक्र का संबंध है बेरोजगारी से, याद रखना बेरोजगारी से। अब फिलिप वक्र में दर्शाया जाता है किस किस के मध्य संबंध है ये बताएगा। तो बेरोजगारी की दर और मुद्रा स्फीति की दर के मध्य विपरीत संबंध है, यानी कि बेरोजगारी की दर बढ़ेगी तो मुद्रा स्फीति की दर कम होगी, मुद्रा स्फीति की दर ज़्यादा हो जाएगी तो बेरोजगारी की दर कम हो जाएगी, ये बताता है। अर्थात इस वक्र में बताया जाता है कि जैसे जैसे बेरोजगारी दर में वैसे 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 बेरोजगारी दर में वैसे वैसे कमी होती जाएगी, जैसे जैसे बेरोजगारी की दर में कमी होगी वैसे मुद्रा स्फीति की दर में वृद्धि होगी, ठीक है ना। ये हो गया इस तरीके से, इस तरीके से ये आपके ग्राफ बनेगा, ठीक है। एक तरफ हमने जो है बेरोजगारी की दर दे रखी है, एक तरफ मुद्रा स्फीति की दर दे रखी है। जैसे जैसे बेरोजगारी की दर बढ़ेगी वैसे वैसे मुद्रा स्फीति की दर कम होती जाएगी। ये हो गया आपका फिलिप वक्र, ठीक है ना। बेरोजगारी निवारण के उपाय देख लेते हैं थोड़ा सा। बेरोजगारी निवारण के उपाय, पूंजी निवेश संरचना में परिवर्तित करके, जनसंख्या वृद्धि में कमी या नियंत्रण करके, उपलब्ध संसाधनों का सदुपयोग करके, आधुनिक शिक्षा प्रणाली में परिवर्तन करके, रोजगार कार्यक्रमों का सही क्रियान्वयन करके। तो ये बात थी आपके किससे संबंधित हो गई, ये आपकी बेरोजगारी से संबंधित हो गई बात में हमने बेरोजगारी की बात कर ली। बेरोजगारी वैसे बहुत है, इस बेरोजगारी से आप आपको निपटारा पाने के लिए करनी पड़ेगी मेहनत। और, और आपने अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। अपना प्यार ऐसे ही बनाए रखें। नमस्कार।